Khazane ka chor. हठी विक्रमार्क पेड़ के पास लौट आया। पेड़ से शव उतारकर कंधे पर डाल सदा की भांति चुपचाप श्मशान की ओर चलने लगा। तब शव में स्थित बेताल ने कहा, राजन, तुम न मालूम किसको वचन देकर इस प्रकार श्रम उठा रहे हो, मगर कभी कभी अपने वचन का पालन करने के लिए अन्याय का आश्रय लेना पड़ता है। इसके उदाहरण स्वरूप में तुमको राजा विक्रमसेन की कहानी सुनाता हूँ। श्रम को भुलाने के लिए वह कहानी सुनो। बेताल यूँ कहने लगा, प्राचीन काल में भावना नामक राज्य पर राजा विक्रमसेन शासन करता था। वह शासन के कार्यों में अत्यंत प्रवीण था। युद्ध में वह कभी पराजित न हुआ था। आसपास के सभी राजा उसके सामंत बनकर कर चुकाया करते थे। विक्रमसेन का खजाना धन व रत्नों से भरा पड़ा था। लेकिन थोड़े दिन बाद खजाने की संपत्ति धीरे धीरे घटने लगी। राजा के मन में संदेह हुआ कि कोई युक्ति के साथ खजाने को लूट रहा है। चोरों को पकड़ने के वास्ते राजा ने उचित प्रबंध किया। राजा स्वयं रात के वक्त पहरा देने लगा, फिर भी खजाने की संपत्ति घटती जा रही थी। आखिर राजा ने यह ढिंढोरा पिटवाया कि खजाने को लूटने वाले चोर को जो पकड़वाया देगा उसके साथ राजकुमारी का विवाह किया जाएगा। राजकुमारी के साथ विवाह करने के ख्याल से कई युवकों ने चोर को पकड़ने का प्रयत्न किया, मगर चोर हाथ न लगा। खजाने में चोरियां भी बंद न हुई। एक दिन दरबार लगा हुआ था। एक सुंदर युवक ने दरबार में प्रवेश करके राजा से निवेदन किया, महाराज, मैंने आपका ढिंढोरा सुना है। मैं समझता हूँ कि चोर को पकड़ने में मैं आपकी सहायता कर सकता हूँ। तुम जितने सैनिकों को चाहोगे उतने सैनिकों को मैं तुम्हारे साथ भेज देता हूँ। तुम चोर को पकड़वा कर राजकुमारी के साथ विवाह करो। राजा ने उत्तर दिया, महाराज, मुझे किसी और की सहायता नहीं चाहिए। आप स्वयं मेरे साथ चले तो पर्याप्त है। यदि आपको कोई आपत्ति ना हो तो मुझ पर विश्वास कर मेरे साथ चले आइए, युवक ने कहा। राजा महान साहसी था, फिर भी थोड़ी देर तक सोचता रहा। तब युवक से पूछा, अच्छी बात है, बताओ हम कब निकले? मैं फिर आपकी सेवा में पहुंचकर इसकी सूचना दूंगा। यूं उत्तर देकर वह युवक चला गया।
दो दिन बाद वह युवक एक रात को राजा से मिलकर बोला, महाराज, आज रात को ही हमें वेश बदलकर रवाना होना होगा। थोड़ी देर बाद वे दोनों जंगल में प्रवेश करके टीलों के बीच आ गए। वह युवक राजा के साथ एक पहाड़ी शिला की ओट में छिप गया। उसने राजा से कहा, महाराज, आगे की पहाड़ियों में एक बड़ी गुफा है। रात के वक्त चोर वहां पहुंचकर शराब पीते हैं, हो हल्ला मचाते हैं, मगर मैं आपको एक और दृश्य दिखाना चाहता हूँ। ये शब्द कहकर वह युवक सावधानी से कोई आवाज़ सुनने लगा। दूर पर पायलों की ध्वनि सुनाई थी। युवक ने राजा से कहा, महाराज, दूर पर आने वाली एक युवती है, आप सावधानी से देखिए। थोड़ी ही देर में उस रास्ते से सोलह साल की एक सुंदर युवती पायलों की आवाज़ करते आ पहुंची। उसके दोनों तरफ दो आदमी मशाल पकड़े हुए चल रहे थे। उस युवती के पीछे दो और व्यक्ति धन की गठरियां कंधों पर डाले चले आ रहे थे। राजा तथा युवक के देखते वे सब आगे बढ़कर चले गए। राजा को मौन देख युवक ने पूछा, महाराज, आप क्या सोच रहे हैं? तुमको यह कैसे मालूम हुआ कि यहाँ पर यह दृश्य हमें दिखाई देगा? राजा ने युवक से पूछा। युवक ने यूं उत्तर दिया, महाराज, मैं बचपन से ही माता पिता के वचनों की परवाह किए बिना निर्भय पहाड़ों तथा जंगलों में स्वेच्छापूर्वक घूमता आ रहा हूँ। एक दिन की रात को मैं उस गुफा के पास पहुंचा, जिस गुफा के बारे में मैंने अभी आपको संकेत किया। मुझे गुफा के भीतर से कोलाहल सुनाई दिया। गुफा के अंदर चोर बैठे हुए थे। एक ओर महाकाली की मूर्ति थी। कुछ लोग उसकी पूजा कर रहे थे, कुछ लोग शराब पी रहे थे। एक ऊंची शिला पर चोरों का सरदार बैठा हुआ था। अब हमने जिस युवती को देखा वह एक युवक की बगल में बैठी थी। उसके निकट धन की गठरियां रखी हुई थी। मुझे संदेह हुआ कि इतना सारा धन कहाँ से लाया गया है। आपके द्वारा पिटवाया गया ढिंढोरा सुनने पर मेरे मन में संदेह हुआ कि वह धन ज़रूर आपके खजाने का है, इसलिए आज आपको यहाँ बुला ले आया हूँ। राजा ने युवक से कहा, हमने जिस लड़की को देखा उसको तुम कौन समझते हो? वह मेरी पुत्री है। युवक ने घबरा कर कहा, महाराज, यह बात सच है? यह बात मुझे ज़रा भी मालूम हो जाती तो मैं आपको यहाँ पर ले नहीं आता। कैसा अन्याय हो गया है, आप मुझे क्षमा कर दीजिए। पगले, तुम चिंता क्यों करते हो? चाहे वह मेरी पुत्री हो या दूसरी कोई हो, न्याय तो होना ही चाहिए। कल मैं उसको दरबार में सभी लोगों के समक्ष कठिन दंड दूंगा।
तुम कल राजमहल में आ जाओ। यूं समझाकर राजा अपने महल को लौट गया। राजा सीधे राजकुमारी के कक्ष में पहुंचा और वहां की परिचारिकाओं से पूछा, राजकुमारी कहाँ है, बताओ। सब परिचारिकाएं घबरा उठी। प्रातःकाल तक राजा अपनी पुत्री के कमरे में ही रहा। प्रातःकाल के पहले राजकुमारी के लौटते ही राजा ने पूछा, तुम रात भर कहाँ रही? राजकुमारी ने अपना सिर झुका लिया, मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। दूसरे दिन राजा ने दरबार में कहा, हमने राजकुमारी को राजद्रोही निर्णय किया है, उसको कठिन दंड दिया जाएगा। उस समय राजदरबार में उपस्थित युवक ने उठकर नम्र शब्दों शब्दों में कहा, महाराज, यदि आप राजकुमारी को चोर ठहरा रहे हैं तो उनको पकड़वाने के उप, उपलक्ष्य में उनको साथ आपको मेरा विवाह करना होगा। राजा ने युवक के अनुरोध को स्वीकार किया और उसके साथ राजकुमारी का विवाह किया। बेताल ने यह कहानी सुनाकर कहा, राजन, विक्रमसेन ने अपनी पुत्री को दंड क्यों नहीं दिया? क्या युवक को जो वचन दिया था उसका पालन करने के लिए या अपनी पुत्री को दंड न देने के लिए इस वचन को आधार बनाकर युवक को दूसरे दिन दरबार में आने का निमंत्रण दिया था? इस संदेह का समाधान जानकर भी न दोगे तो तुम्हारा सिर टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। राजा को केवल चोर पकड़वाना ही यदि उस युवक का उद्देश्य होता तो राजा के यहाँ से सैनिकों को ले जाकर राजकुमारी तथा गुहा में रहने वाले चोरों को वही स्वयं पकड़ सकता था। उसने राजा को जो दृश्य दिखलाया वह एक कृत्रिम नाटक जैसा लगता है। उसमें मशाल केवल राजकुमारी को पहचानने के लिए ही है। राजा का मन में भी उस युवक के प्रति शंका है। राजा को मालूम हुआ कि उसकी पुत्री ने एक डाकू के साथ प्यार किया है। फिर भी वह युवक राजकुमारी की मांग करने का साहस करेगा कि नहीं, यह जानने के लिए ही राजा ने उस युवक को दरबार में उपस्थित होने का निमंत्रण दिया। युवक न केवल दरबार में उपस्थित हुआ, बल्कि राजकुमारी के साथ विवाह करने में भी झिझक नहीं दिखाई। इस बात राजा को स्पष्ट हो गई कि वही युवक डाकू है और राजकुमारी उस युवक के साथ प्यार करती है। युवक ने राजकुमारी को ही चोर के रूप में पकड़वाकर राजा के वचन के अनुसार विवाह करने की एक अच्छी योजना बनाई। उसकी बुद्धिमत्ता के सामने नतमस्तक हो राजा ने उन दोनों का विवाह किया है। राजा के इस प्रकार मौन भंग होते ही बेताल शव के साथ गायब हो पेड़ पर जा बैठा।